हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, अब आप सब लोगों ने Andrey Esipenko का नाम सुन लिया होगा। वो अपनी गेम से फेमस हुए जिसमें उन्होंने मैग्नस कार्लसन को जस्ट दो दिन पहले ही बीट किया। बट इस मोर ने अपनी कला दिखाने की शुरुआत दो तीन साल पहले ही कर दी थी, जब उन्होंने करियाकिन के सामने काफ़ी बढ़िया सा Queen Sacrifice ऑफर किया था एंड लाजवाब गेम खेली थी। सो आइए देखते हैं गेम। जब ये गेम खेलेगी तब उस टाइम पे Esipenko का रेटिंग जो है वो था 2438, जबकि उन, उनके सामने है Sergey Karjakin जिनका रेटिंग था उस टाइम पे 2757। सो तकरीबन जो है 300 से भी ज़्यादा पॉइंट्स ऊपर। सो आप देख सकते हो कि इतने बड़े डिफरेंस रेटिंग का जब होता है और आप जब उस प्लेयर के सामने खेलते हो, नॉर्मली आप क्या करते हो कि आप जो है संभल संभल के खेलते हो, बट इस तरह की गेम जो है काफ़ी कम देखने को मिलती है जिस तरह से एंद्रे ने गेम खेली, जिसमें सर्गे के White पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत ई फोर से की। And now C six Caro-Kann defence, knight to F three, and now D five, knight to C three, now bishop to G four, H three, bishop captures on F three, queen captures on F three, and now knight to F six, D three and E six. So यहाँ पे ब्लैक ने अपना बिशप दे दिया है, बट सामने उसने क्या किया है कि अपने पॉन्स जो है वो लाइट स्क्वायर पे प्लेस किए हैं। सो that means bishop से जो भी जो है लाइट स्क्वायर वीक होते हैं उस वो जो है वो पॉन से कवर कर रहे हैं। Bishop to D two white ने खेला यहाँ पे, and now queen to B six, just B two पे अटैक है, एंड सर्गे ने यहाँ पे लॉन्ग कैसल किया एंड Esipenko ने अटैक करना स्टार्ट किया with D four, now knight to E two and now C five. So chess में क्या होता है दोस्तों, जिस साइड आपको ज़्यादा स्पेस होती है उस साइड आपका अटैक जो है सक्सेस होने का चांस बढ़ जाता है। सो यहाँ पे ब्लैक को डेफिनेटली जो है क्वीन साइड ज़्यादा स्पेस है, मतलब उधर जो है उसका अटैक होने का चांस काफ़ी बेहतर है। ई फाइव यहाँ पे सर्गे ने खेला, and now knight to D five, knight to F four, and now knight to just B four. और इस पोजीशन में हमने पॉन पे अटैक किया है ऑन ए टू। उसे यहाँ पे आप बिशप कैप्चर्स खेलते हो ऑन बी फोर पे, but then C captures on B four. और अभी क्या हो रहा है कि आपने अपने किंग के सामने सी फाइल ओपन करके दी। सो, इसीलिए सर्गे ने नाइट बी फोर के बाद खेला king to B one and now knight to D seven, E five पे अटैक है, queen to E four, E four को सेव किया, knight to C six, again E five पे अटैक है, एंड यहाँ पे सर्गे ने खेला नाइट टू एच फाइव। और इस पोजीशन में Esipenko चाहे तो knight captures on E five करके खेल सकते थे, जिस केस में सर्गे शायद एफ फोर खेलते and after knight to D seven वो एफ फाइव करके जो है कुछ अटैक की ट्राई करते, बट then E five. और ये पोजीशन जो है कम्प्लीटली प्लेएबल है अब ब्लैक से, जहाँ पे ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा पॉन है, बट इस पोजीशन में White के पास थोड़ा बहुत काउंटर प्ले है। सो इसलिए नाइट एच फाइव के बाद Esipenko ने यहाँ पे खेला लॉन्ग कैसल, जहाँ पे उसका किंग सेफ है और वो अब जो है आगे चल के ई फाइव पे भी अटैक कर सकते हैं और साथ साथ जो है पॉन सी फोर वगैरह खेल के उधर जो है वाइट के किंग की हालत जो है बिगाड़ सकते हैं। गेम में सर्गे ने खेला एफ फोर, अपने ई फाइव पॉन को सेव किया, जबकि उधर कंप्यूटर सजेस्ट कर रहे हैं, आई मीन कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि आप जो है पहले बिशप टू जी फाइव खेलो and then bishop to F four Khelo. Point ये है कि बिशप जी फाइव जब खेलेंगे तब रुक ई एट मूव होगा, तो शायद रुक के पास जो है वहाँ पर लिफ्ट अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल रुक जो है डी फाइव तक जा सकता है, फिर वो नहीं जा पाएगा अगर रुक ई एट पे है, और उसके बाद बिशप एफ फोर करके जो है अपना पॉन सेव करो। आप डायरेक्टली बिशप एफ फोर भी खेल सकते हो, बट उस केस में ब्लैक का रुक ऑन डी एट जो है वो ज़्यादा बेटर प्लेस है। बट एनीवेज हमारे गेम में चलते हैं, जहाँ पे लॉन्ग कैसल के बाद सर्गे ने खेला F four and now C four. Attack already start हो चुका है, थ्रेट है यहाँ पे just pawn to C three, so pawn captures on C four and now bishop to A three. So basically आपने C five to C four क्यों खेला, C five to C four इसलिए खेला ताकि बिशप का रास्ता जो है वो ओपन हो जाए। और अभी थ्रेट है queen captures B two checkmate की, सो सर्गे ने खेला bishop to a C one and now knight to a C five, queen पे अटैक है and after queen to F three. आप यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि ब्लैक को क्या खेलना चाहिए। गेम जो है ऑलरेडी वाइट के हाथ से निकल चुकी है। इस पोजीशन में सर्गे ने एक्चुअली जो है बिशप ऑन ए थ्री पे अटैक किया है। यहाँ पे Esipenko ने खेला डी थ्री, काफ़ी ब्रिलियंट मूव है ये। रीज़न ये है कि pawn captures on D three ही खेलना पड़ेगा। सबसे पहले तो जो है बिशप को इनडायरेक्टली सेव किया क्योंकि लाइन ब्लॉक कर दी। से आप बिशप कैप्चर डी थ्री अगर खेलते हो तो क्या हो सकता है कि simply bishop captures on B two, bishop captures on B two and after knight to A four, यहाँ पर सर्गे चाहे तो रेजिग्नेशन दे सकते हैं। गेम जो है ख़त्म हो चुकी है। सो डी थ्री के बाद C captures on D three खेलना ही फोर्स है। अब क्या हो रहा है कि अब bishop capture B two work नहीं करेगा क्योंकि उसमें simply bishop capture B two, और जब भी आप नाइट ए फोर खेलोगे सेकंड रैंक डिफेंस जो है वो पॉसिबल है। सो इसीलिए C takes on D three के बाद आप डायरेक्टली बी टू पे कैप्चर नहीं कर सकते। सो यहाँ पे खेला गया नाइट टू ए फोर जो है बी टू पॉन पे एक और अटैक। ऐसे इस पोजीशन में आप बी थ्री खेलते हो देन काफ़ी जल्दी जो है गेम खत्म हो सकती है with knight to C three check, king to A one और उसके बाद नाइट टू डी फोर और एक क्वीन जो है वो चली जाएगी क्योंकि फिलहाल के लिए knight to C two checkmate की थ्रेट है। और से आप जो है यहाँ पे क्वीन टू एफ टू खेलते हो then knight captures on B three में जो है आपकी क्वीन चली जाएगी। सो बेसिकली क्वीन जो है बाई फोर्स जा रही है, इसीलिए नाइट टू ए फोर के बाद बी थ्री खेलना पॉसिबल नहीं था। रुक टू डी टू गेम में खेला गया and now knight to D four, queen पे अटैक है and queen to F two game में खेला गया। सो नाइट को बेसिकली यहाँ पे पिन किया है ताकि अगर नाइट मूव होती है तो क्वीन एक्सचेंज होने का मौका मिले तो वो कर सके। But now knight to C three check and after king to A one. इस पोजीशन में वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि Esipenko ने क्या खेला होगा। काफ़ी लाजवाब मूव खेली है। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Esipenko ने खेला क्वीन टू बी थ्री और इस पोजीशन में आप ब्लैक के तीन अलग अलग पीस जो है वो पॉन से कैप्चर कर सकते हो, नाइट, क्वीन एंड बिशप।
फिलहाल के लिए थ्रेट है queen captures on A two checkmate की। सो अगर कुछ नहीं करते तो वहाँ पे चेकमेट हो रही है। से आप जो है बिशप को कैप्चर करते हो then queen to B one checkmate हो रही है। और उसी तरह से से आप जो है क्वीन को कैप्चर करते हो then knight captures on B three checkmate हो रही है। So queen to B three के बाद एक लौती मूव है कि pawn captures on C three. और अब इस पोजीशन में वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि किस तरह से आप White की क्वीन को विन कर सकते हो। बाय फोर्स White की क्वीन जा रही है। Ready, queen captures on C three. So अब अगर आप किंग टू बी वन जाते हो then queen capture C one checkmate है। So bishop to B two खेलना force and now bishop captures on B two. और यहाँ पे से आप जो है अब किंग को मूव करते हो then again queen C one checkmate है। सो रुक कैप्चर्स बी टू खेलना force and now queen to C one check. एक लोती मूव है चेकमेट सेव करने के लिए, आई मीन चेक सेव करने के लिए, rook to B one and now knight C two check, जिसमें अब क्वीन दे ही देनी पड़ेगी, अदरवाइज चेक सेव नहीं हो रहा है। So queen captures on C two and now queen captures on C two. और यहाँ पे सर्गे ने खेला जी थ्री, Esipenko ने खेला B five. Game already over हो चुकी है, जस्ट जो है दो तीन मूव के बाद ही रेजिग्नेशन आ गया है। आ, यहाँ पे C captures on B five Sergey ने खेला। सो रीज़न क्या था यहाँ पे कि बी फाइव आप खेलो? बी फाइव के पीछे का साफ रीज़न ये था कि जब भी आप कैप्चर करो रुक जाएगा यहाँ पे ऑन डी फोर, और जब हम जो है चेक देंगे क्वीन टू सी थ्री, उसमें जो है रुक बी टू खेलना पड़ेगा और बाद में जो है आप रुक टू बी फोर खेल के उधर पिन पीस पे जो है अटैक बढ़ा सकते हो। और उस केस में से रुक ए सेवन खेल के, I mean sorry rook H two खेल के अगर आप रुक को सपोर्ट करते हो देन उधर जो है queen to C one game खत्म हो जाएगी, क्योंकि रुक बी वन वापस डालना पड़ेगा और उधर हमारे पास जो है रुक का सपोर्ट रहेगा। सो यहाँ पे ओके गेम में खेला गया pawn captures on C five. अगर आप नहीं भी खेलते हो आ, फिर भी जो है कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम सिंपली उधर कैप्चर करेंगे और बाद में जो है queen to C three check and rook to D one जो है चेकमेट की थ्रेट है। So C captures on B five, उसे उस पोजीशन में आप बी फाइव के बाद रुक टेक्स ऑन बी फाइव खेलते, but then queen to C one check and after king rook to B one just queen to C three check and after rook to B two, यहाँ पे किंग टू डी सेवन। और अब देखिए रुक टू बी एट का कोई जवाब नहीं है, रुक बी एट आते ही जो है ये पीस चला जाएगा, क्योंकि आप उसको जो है रुक एच टू करके सपोर्ट भी करते हो। फिर queen to C one check, rook B one and queen captures B one उधर मेट हो रही है। सो गेम जो है जस्ट ऑलरेडी ओवर है। So B five, C captures on B five and Esipenko ने जैसे ही रुक टू डी फोर खेला इस पोजीशन में सर्गे ने रेजिग्नेशन दे दिया, क्योंकि अब गेम सेव करना जो है काफ़ी मुश्किल है, ऑलमोस्ट नामुमकिन सा है। थ्रेट है यहाँ पे queen to C three check की, जिसमें रुक बी टू खेलना पड़ेगा और उसके बाद आप रुक जो है बी फोर खेलोगे, जिसमें आप रुक एच टू से सपोर्ट कर सकते हो। Then queen C one, rook B one and simply जो है queen captures B one checkmate हो रही है। या फिर आप जो है यहाँ पे खेल सकते हो like bishop to G two, but जिस केस में हम खेल सकते हैं queen to C three check might be, या फिर जो है directly queen captures on G two करके भी जो है और गेम को विन कर सकते हैं। सो गेम जो है वो जस्ट यहाँ पे ओवर है। सो इसीलिए रुक टू डी फोर के बाद सर्गे ने यहाँ पे रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको Esipenko की ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।